हेलो दोस्तों, welcome to my channel latest learn pharmacy. आज हम अपना स्टार्ट करने जा रहे हैं pharmacognosy का नेक्स्ट टॉपिक, जिसका नाम क्या है, Tannins. पिछले कुछ समय से हम वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे क्योंकि थोड़ी प्रॉब्लम थी, लेकिन आज से हम अपना वीडियो कंटिन्यू करेंगे पर डे, या आपको एक दिन छोड़कर एक दिन वीडियो आपको एक ना एक वीडियो जरूर मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात आती है कि Tannins, Tannins होते क्या हैं। तो इस टॉपिक को हम ऑलरेडी फोर्थ सेमेस्टर में डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर हम कुछ बेसिकली पॉइंट को डिस्कस करते हुए आगे चलेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि Tannins होते क्या हैं। तो Tannins हमारे क्या होते हैं, नॉन नाइट्रोजनस होते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि इसके अंदर नाइट्रोजन एटम कंटेन नहीं किए होते। वहीं जो हमारे एल्कोलाइड ग्लाइकोसाइड से था, वहाँ पे शुगर की मॉइटी प्रेजेंट थी और नाइट्रोजनस थे, ठीक है। और जो Tannins होते हैं वो क्या होते हैं, नॉन नाइट्रोजनस, यही दोनों डिफरेंट होता है। एंड ये हाई मॉलिकुलर वेट होते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, साथ साथ इसका जो मॉलिकुलर वेट होता है वो बहुत ही हाई होता है। और ड्राइव कहाँ से होते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड। कहने का मतलब क्या है कि इसकी जो पॉलीहाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड का मतलब ये है कि जब आप इसके केमिकल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे या उसको देखेंगे तो वहाँ पर जो आपका बेंजोइक एसिड मतलब बेंजीन की रिंग के ऊपर सी ओ ओ एच वाले ग्रुप जो होते हैं हमारे, जो मॉइटी स्ट्रक्चर होते हैं, आपको कई सारे, मतलब कहने का मतलब क्या है कि वहाँ पे कई सारे आपको हाइड्रोक्सी ग्रुप देखने को मिलेंगे। एंड ये क्या होता है कि ये सेल के कैप, सेल के कैप का मतलब क्या होता है कि ऐसा समझिए जैसे ये मेरी मुट्ठी है, ठीक है, ये ऐसे कैप्ड होते हैं, मतलब अंदर बंद होते हैं, उस तरह से ये हमारे पैक्ड होते हैं और ये हमको हमारे नेचर से हमको मिलते हैं, ठीक है। तो they are present within the cell cap and in vacuoles in the form of solution. ये सॉल्यूशन के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं as a secondary plant metabolite. अब बात आती है कि जो Tannins की प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है इसके बारे में। तो ये क्या पहला क्या बात होती है कि ये एमार्फस इन नेचर होते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर नाइट्रोजन एटम कंटेन नहीं किए होते हैं। दूसरी बात आती है कि इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो एक हज़ार से पाँच हज़ार डाल्टन के करीब में होता है। एंड तीसरी बात क्या आती है कि इसकी एंटीसेप्टिक इन नेचर। कहने का मतलब क्या है कि जैसे एंटीसेप्टिक का मतलब क्या होता है कि जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म लग जाते हैं या इन्फेक्शन हो जाता है हमारे स्किन के ऊपर, तो उसको हम जो ट्रीट करने के लिए यूज करते हैं उसको बोलते हैं एंटीसेप्टिक। तो इसका नेचर क्या होता है कि एंटीसेप्टिक इन नेचर होता है। और होता क्यों है? क्योंकि जो उसकी ऑर्थो पोजिशन होती है वहाँ पर O H group, hydroxyl group present होता है, जिसकी वजह से एंटीसेप्टिक ग्रुप भी कहा जाता है इसको। अब इसके बाद क्लासिफिकेशन आता है। तो क्लासिफिकेशन हम डिटेल में फोर्थ सेमेस्टर में डिस्कस किया था, यहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा बता देते हैं। तो ये तीन तीन टाइप में होता है, एक true tannin, pseudo tannins and complex tannin. तो ट्रू Tannins क्या होता है, इसका मॉलिक्यूलर वेट एक हज़ार से ऊपर होता है और पाँच हज़ार से नीचे होता है। एंड क्या होता है, गोल्ड बीटर स्किन टेस्ट को ये क्या करता है, उससे रिस्पॉन्स देता है। अब गोल्ड बीटर स्किन टेस्ट क्या है, इसमें हम सीधा सीधा क्या करते थे कि ऑक्स का स्किन लेते थे, उससे हम क्या करते थे, गोल्ड बीटर स्किन टेस्ट करते थे उसका। ये हमने फोर्थ सेमेस्टर में कैसे टेस्टिंग की जाती है ये बताया हुआ है, ठीक है। जैसे आपका क्या हो जाएगा, गैलोटेनिन्स होता है, स्यूडोटेनिन्स होता है, ये सिंथेसाइज होता है, टेनिन मतलब सिंथेसिस फॉर्म होता है और इसके मॉलिक्यूलर वेट होता है वो एक हज़ार से एक हज़ार डाल्टन से कम होता है। तीसरी बात आती है कॉम्प्लेक्स एंड मिक्स टेनिन। इसका मतलब क्या है कि ट्रू Tannins और स्यूडो Tannins का जो मिक्सचर होता है, मतलब सिंथेसिस करके बनाया जाता है, उसको बोला जाता है complex mix and mix tannins. अब बात आती है कि जो जनरल Tannins होते हैं उसके हमारे कुछ आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में, उसके बाद हम अपने catechu के ऊपर आते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो टेस्ट होता है वो कहता है मैच स्टिक या कैथेचिन टेस्ट। इसमें होता क्या है कि आप जो नॉर्मल माचिस यूज करते हैं, जो जलाते हैं, ठीक है, उसको आप ले लीजिए और Tannins जो सोल्यूशन, क्योंकि ये सोल्यूशन फॉर्म में होता है, उसमें आप डिप कर दीजिए। डिप करने के बाद क्या होगा कि उसको आप एयर ड्राइड, एयर ड्राइड का मतलब क्या है कि आप एटमॉस्फेयर में रख दीजिए और एयर के माध्यम से वो ड्राई हो जाएगा। अब ये ड्राई हो जाएगा तो आप क्या करेंगे, उसमें डाइल्यूट एच सी एल के ऐड कर देंगे, सॉरी कंसनट्रेटेड की एच सी एल की एक से दो ड्रॉप उसके ऊपर हम क्या करेंगे, डिप कर देंगे। और क्या करेंगे, उसको फ्लेम करेंगे, किसके अंतर्गत, फ्लेमिंग कर देंगे, वार्म कर देंगे। उसके बाद जब हम देखेंगे जो उसमें से धुआं निकलेगा, अगर वो पिंक कलर का है तो इसका मतलब क्या है कि हमारा Tannins है, अदरवाइज हमारा Tannins नहीं होगा। उसके बाद आता है जिलेटिन टेस्ट। इसमें करते क्या है कि टेलिन का सोल्यूशन एंड जिलेटिन सोल्यूशन है, एन ए सी एल का सोल्यूशन, इसका परसेंटेज एक परसेंटेज करने का मतलब क्या है, एक ग्राम लेकर हम उसको हंड्रेड एम एल वाटर में डिजॉल्व या किसी हम सॉल्वेंट में डिजॉल्व कर लेंगे। जिलेटिन सोल्यूशन एक परसेंट एंड सोडियम क्लोराइड का zero point one percent solution हम ले ले, ले लेंगे। यहाँ पे वाइंड कर लीजिए, वन पॉइंट परसेंट सोल्यूशन ले लेंगे। अब तीनों को मिक्स कर देंगे। अगर उसके अंदर वाइट पेल बफ प्रिसिपिटेट का फॉर्म है, मतलब एक बफी मटेरियल आपको दिखाई दिया, वो भी पेल कलर का, वाइट पेल कलर का, तो इसका मतलब क्या है कि हमारी Tannins है। उसके बाद आता है हमारा फेनाजोन टेस्ट। इसमें क्या करते हैं कि Tannins लेते हैं, उसमें टू परसेंट फेनाजोन सोल्यूशन ऐड करते हैं। अगर प्रिसिपिटेट फॉर्म आता है तो इसका मतलब हमारे Tannins ही है, अदरवाइज हमारा Tannins नहीं है। अब बात आती है कि जो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग से, तो सबसे पहला क्या है, catechu. तो catechu दो टाइप का होता है, black catechu and pale catechu होता है। तो नॉर्मली जो हम यूज करते हैं वो होता है ब्लैक catechu, और पेल catechu को हम बहुत ही मेडिसिनली यूज करते हैं, तो इसलिए हम दोनों को साथ में लेकर वह पढ़ते चलेंगे। अब बात आती है catechu. Catechu होता है क्या, तो नॉर्मली जो catechu कत्था जो कि हम पान में लगा के खाते हैं वही होता है catechu. तो catechu क्या होता है, एक्सट्रैक्ट होता है किसका, अकेसिया, मतलब जो आपने अकेसिया पढ़ा हुआ है, ठीक है, उस अकेसिया क्या कहता है, एक्सट्रैक्शन होता है, उसी को बोलते हैं catechu. उसका केक बनाया जाता है, then वो हमारे बाजार में आता है, then हम उसको यूज करते हैं। ये क्या होता है कि एक हर्बल मेडिसिन होती है जो यूज की जाती है किस किस में, हाई ब्लड प्रेशर, मतलब अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो गया या हाइपरटेंशन, ठीक है, diarrhoea, stomach problem and haemorrhoids, इन सब की कंडीशन। हिमोरॉइड्स का मतलब क्या है, जब आपकी आरबीसी का जो साइज होता है वो बढ़ जाता है या एबनॉर्मल हो जाता है तो उसको हिमोरॉइड्स बोलते हैं, ठीक है। तो इन सब कंडीशन में हम catechu का उपयोग करते हैं। अब बात आती है कि दो टाइप के होते हैं, एक पेल catechu होता है, एक ब्लैक catechu होता है। तो साथ में लेकर चलते हैं तो जो इसका सिनोनिम्स होता है, मतलब जो पेल catechu का सिनोनिम्स होगा वो होगा गैम्बियर एंड catechu, और जो ब्लैक catechu का सिनोनिम होगा वो होगा कच, डार्क catechu, कत्था, खादिर catechu, ठीक है। तो ये हमारे देहात में भी बोला जाता है, खादिर कत्था एंड कत्था एंड डार्क कत्था, ये हमारे बोला जाता है, और कच्छ भी बोला जाता है, राजस्थान की लैंग्वेज में इसको कच्छ भी बोला जाता है। अब इसके बाद आते हैं इसके बायोलॉजिकल सोर्स। तो इसका जो बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है कि aqueous extract prepare from the leaves and young shoot of the अनकेरिया गैम्बियर। और वहीं जो हमारा ब्लैक catechu होता है वो heart wood of the acacia catechu से प्राप्त होता है। और दोनों की जो फैमिली होती है वो भी अलग होती है। पेल catechu की फैमिली जो होती है रुबासी होती है और जो ब्लैक catechu की फैमिली होती है वो लेगुमिनेशिया होती है। अब बात आती है माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक, तो दोनों की माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक दोनों अलग होती है, इसलिए हम इसको दोनों अलग करके बताते हैं आपको। तो सबसे पहले पेल catechu की जो माइक्रोस्कोपी होती है, माइक्रोस्कोपी होती है वो क्या होती है, तो इसका कलर होता है एक्सटर्नल। अगर इसको बाहर से देखेंगे तो आपको रेडिश ब्राउन कलर का दिखाई देगा, और अगर इसको अंदर तोड़ के देखेंगे, अंदर से देखेंगे तो आपको ब्राउन कलर का दिखाई देगा। ऑर्डर इसका लेस होता है, टेस्ट इसका एस्ट्रिंजेंट होता है। एस्ट्रिंजेंट करने का मतलब क्या है, जैसे आप ग्लूकोज वगैरह जब मतलब आप आपके वेन में ग्लूकोज वगैरह लगता है तो आपका जो मुंह होता है, मतलब आपके जो स्वाद होता है, जीभ का स्वाद होता है, वो थोड़ा एस्ट्रिंजेंट टाइप का हो जाता है। तो उसी प्रकार से हो जाता है, उसी टेस्ट को बोलते हैं एस्ट्रिंजेंट टेस्ट। उसके बाद क्या है इसका bitter firsty and later sweet. कहने का मतलब क्या है कि सबसे पहले आपको कर मतलब करछाएगा, मतलब कसैला लगेगा, उसके बाद ये आपको मीठा लगने लगेगा। इसका जो साइज होता है एक दशमलव सात से दो दशमलव दो सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। फिलहाल इसका केक बना के हम कितना भी मीटर, मिलीमीटर, सेंटीमीटर इसको कर सकते हैं। इसका जो शेप होता है क्यूबिक। क्यूबिक का मतलब आप समझ ही रहेंगे, एंड नेचर इसका फ्राइबल होता है। फ्राइबल का मतलब क्या है, अगर आप इसको हिट करेंगे तो टूट जाएगा। अपीयरेंस इसका क्यूबिकल होता है एंड सोल्युबिलिटी इसका होता है हॉट वाटर। क्यूबिकल का मतलब सिंपल जो ये वाला होता है, ठीक है, ये क्यूबिकल होता है आपका, ठीक है, ये क्यूबिकल टाइप का होता है। उसके बाद ब्लैक catechu की बात करें तो जिसका कलर होता है वो कहता है ब्लैक होता है एंड डार्क ब्राउन होता है। इसका अंदर बाहर दोनों सेम होता है, लेकिन इसका ऑर्डर लेस होता है। टेस्ट इसका बिटर एंड एस्ट्रिंजेंट होता है, लेकिन चूने के साथ मिला के खाने पे इसका जो टेस्ट होता है वो बदल जाता है। एंड इसका जो साइज होता है ढाई से पाँच सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और शेप इसका इरेगुलर होता है। आपने जनरली कत्था देखा होगा तो उसका जो शेप होता है वो इरेगुलर, मतलब टेढ़ा मेढ़ा कहीं इधर निकला, जैसे पहाड़ होते हैं ना इरेगुलर टाइप के, उसी प्रकार से इरेगुलर क्यूबिक टाइप के होते हैं। नीचे इसका फ्राइबल होता है एंड पोरस होता है। पोरस का मतलब क्या होता है कि जो वाटर को अपने अंदर आने जाने दे, मतलब एब्जॉर्प्शन वहाँ पे जैसे सोखता होता है, ठीक है, तो सोखता क्या होता है कि वाटर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, वो कहता है पोरस। पोरस का मतलब होता है छेद, तो इसका मतलब क्या है कि इसके फ्राइबल भी होता है, इसके अंदर एक पोरस मीडियम भी होता है। अपीयरेंस इसका क्या होता है, डल एंड रफ होता है। डल एंड रफ का मतलब क्या होता है कि आपको थोड़ा अंदर अंधेरा टाइप का दिखाई देगा, मतलब जैसे संध्या का समय हो जाता है उस टाइप का डे हो जाता है, उस टाइप से दिखाई देगा। रफ का मतलब इसका खुरदुरा होगा। एंड सोल्युबिलिटी इसकी बॉइलिंग वाटर, मतलब बॉइलिंग वाटर में बॉइलिंग वाटर में इसको आप कहते हैं तो इसकी सोल्युबिलिटी इनहेंस होती है, उसमें ये सॉल्युबल हो जाता है। वैसे ये हॉट वाटर में भी होता है, लेकिन इसकी जो गुड सोल्युबिलिटी भी देखी जाती है वो बॉयल बॉइलिंग वाटर में देखी जाती है। अब बात आती है केमिकल कंस्टिट्यूएंट की, तो सबसे पहले हम पेल catechu के बारे में बात करते हैं कि पेल catechu के अंदर कौन कौन से केमिकल कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं। तो सबसे पहले आता है pale catechu content 22 to 50 percent of catechutannic acid. देखो ये ये जो कैटेकुटेनिक एसिड है ये हमारे pale catechu and black catechu दोनों में पाए जाते हैं, तो इसको आप बहुत ही ध्यान से रखिए, बस परसेंटेज का अलग फर्क होता है। वो चीज़ एमार्फस फ्लो टोबामीन, ठीक है, फ्लोबोटामीन है। अब इसके अंदर जो पाया जाता है मेन एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट वो होता है कैथिकिन, तो जिसका जो परसेंटेज होता है सेवन टू थर्टी परसेंट होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो केमिकल स्ट्रक्चर होता है, जैसे मैंने आपको बताया था क्या होता है, पॉलीहाइड्रोक्सी होता है। पॉलीहाइड्रोक्सी मैंने आपको बताया, जैसे यहाँ पर आपको देखिए ये ओ एच ग्रुप यहाँ भी, यहाँ भी एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पांच ग्रुप यहाँ पे ओ एच के ग्रुप के लगे हुए हैं। तो इसका मतलब क्या है, ये पॉलीहाइड्रोक्सी ग्रुप है और बेंजोइक एसिड के साथ में लगा हुआ है, ठीक है। ये क्या होता है, पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है। अगर इसमें से आप अगर एच टू निकाल लेंगे तो ये आपका बन जाएगा कैटोकुटेनिक कैटोकुटेनिक एसिड बन जाएगा। तो नॉर्मली आप इसका स्ट्रक्चर इस टाइप से होता है। और उसमें जो दूसरा चीफ एक्टिव केमिकल कंस्टिट्यूएंट होता है वो कहता है कोरेक्टिन होता है। कोरेक्टिन का स्ट्रक्चर आप सीधा देख सकते हैं, बस यहाँ पे क्या होता है कि नेप्थाक्यूनॉन की रिंग चेंज हो जाती है, ठीक है। ये नेप्थाक्यूनॉन की रिंग है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि, और ये नेप्थलीन की रिंग, नेप्थाक्यूनॉन एंड नेप्थोक्यूनोन, ठीक है, ये हमारी दोनों रिंग चेंज हो जाती है। उसके बाद इन ब्लैक catechu, अगर हम ब्लैक catechu की बात करें तो ये 25 से 33 परसेंट कैटोकुटेनिक एसिड कंटेन किया होता है। इसका मतलब पेल catechu के अंदर कैटोकुटेनिक एसिड की जो मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है। And it also contains ekacatetin ten percent of the drug, जो क्या होता है एक पोटेंट ड्रग होती है। अब इसके बारे में आइए देखते हैं, जो एकाकेटिन का जो स्ट्रक्चर होता है आपको इस टाइप से होता है। इसमें भी पॉलीहाइड्रोक्सी फिनोलिक ग्रुप लगा हुआ है। अगर आप एकाकेटिन को ऑक्सीडेशन करेंगे तो आपको क्या जाएगा, कैटाकोटेनिक एसिड बन के तैयार हो जाएगा। अब इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में बात करें तो कॉमन टेस्ट इसके बहुत, मतलब जो पेल catechu और ब्लैक catechu इसके लिए कॉमन टेस्ट और अलग अलग दोनों टेस्ट आते हैं। तो सबसे पहले तो सबसे पहले हम कॉमन टेस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप चाहे पेल catechu लीजिए चाहे ब्लैक catechu लीजिए, उसको आप 10 परसेंट फिल्टर catechu सोल्यूशन में 5 परसेंट F E C L three का सोल्यूशन अगर आप मिला देते हैं तो उसको क्या डार्क ग्रीन कलर चेंज हो जाएगा। अब उसी में क्या कहते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला देंगे तो पर्पल कलर में चेंज हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो आपकी catechu की स्पीसीज है। उसके बाद अगर आप catechu का एक्वस एक्सट्रैक्ट लेते हैं, उसमें टेन परसेंट लाइम वाटर मतलब जो सोडा वाटर होता है, ठीक है, सोडा पानी होता है, उसको ऐड करेंगे तो ब्राउन कलर देगा, लेकिन कुछ समय के बाद वो आपका रेड पीपीटी में चेंज हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका catechu ही है। अदरवाइज अगर ये टेस्ट फेल होता है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपका catechu नहीं है। अब बात आती है कि इसके जो कॉमन टेस्ट तो आपने देख लिए, अब कौन कौन से ऐसे टेस्ट हैं जो इन दोनों में डिफरेंस करते हैं। सबसे पहला क्लोरोफिल टेस्ट। तो आप क्या करेंगे, catechu लेंगे, catechu को क्या करेंगे, पाँच एम एल क्लोरोफॉर्म में क्या कर देंगे, सोल्यूबल कर देंगे एंड then उसको क्या करेंगे, एक से दो मिनट के लिए हीट करेंगे। उसके बाद फिल्टर करेंगे ऑर्गेनिक लेयर को, इवापोरेशन कराएंगे। अब इवापोरेशन कराने के बाद अगर उसने ग्रीनिश येलो कलर दिया तो इसका मतलब क्या जाएगा, पेल catechu हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, वहाँ पे क्लोरोफिल प्रेजेंट होगी। और दूसरा बात, अगर वो ब्लैक catechu होगा तो वो उसके अंदर कोई भी रेजिड्यू नहीं बचेगा। इसका मतलब क्या है कि उस वहाँ पे कोई भी कलर आपको देखने को नहीं मिलेगा, सबका सब इवापोरेट हो जाएगा। तो ये होता क्यों, due to the presence of the chlorophyll. तो एक चीज़ यहाँ पर और पता चल गई कि जो पेल catechu होता है उसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है और जो ब्लैक catechu होता है उसके अंदर क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। और दूसरे टेस्ट की बात करें तो गैम्बियर फ्लोरेसिन टेस्ट होता है। तो इसमें क्या करते हैं कि अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट बना लेते हैं catechu का, उसमें पाँच एम एल एन मिला देते हैं एंड पाँच एम एल पेट्रोलियम ईथर, उसको सेक करेंगे। अगर आपको green fluorescence in petroleum ether में देखने को मिलता है तो आपका पेल catechu हो जाएगा, या उस सोल्यूशन में देखने को मिलता है ग्रीन टाइप का फ्लोरेसेंस आपको, मतलब फ्लोरेसेंस का मतलब जैसे आप इनो पानी में डालते हैं तो जो उसकी वाष्प ठीक है, तो जैसे उसमें बुझबुझा निकलता है तो उसी को बोलते हैं फ्लोरेसेंस। अब अगर उसमें कोई भी फ्लोरेसेंस देखने को नहीं मिलता है तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, ब्लैक catechu. अब इसके therapeutic uses के बारे में बात करें, क्योंकि सब कुछ हमने अलग अलग करते पड़ता है तो यहाँ भी हम थोड़ा अलग करके ही पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात आती है कि कॉमन कॉमन के बारे में छोड़ दीजिए, पहले पेल catechu, इसका जो यूज होता है कहाँ पर, टेनरीज में होता है, in dyeing industry, dyeing industry आप समझ ही रहे हैं। And excellent remedy for relaxation of the vulva. Vulva का मतलब क्या होता है कि जो कौवा बढ़ जाता है, कौवा कहने का मतलब क्या है, देहात में कहते हैं कौवा। दूसरी बात भाषा में बात करें, जो आपके जीभ के टंग के ऊपर एक आप देख रहे हो कि बाहर की तरफ निकला हुआ है नोज साइड में, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं वुल्वा। अगर ये वुल्वा आपका बढ़ जाता है तो इसको भी रिलैक्स, मतलब इसको भी कभी कभी स्वेल कर दिया जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से आपको निगलने में भी दिक्कत होती है, ठीक है। इसको बहुत लोग टॉन्सिलाइटिस बोलते हैं, लेकिन टॉन्सिलाइटिस अलग चीज़ है और यूवुलाइटिस अलग चीज़ है, इसके बारे में हम अलग से सेपरेट वीडियो बना देंगे। तो उसके भी रिलैक्सेशन में काम करता है। एंड ट्रबलसम कफ, और ये क्या करता है कि कफ को भी ये क्या करता है, बाहर निकालता है। And use and dentifrice in the combination with powder charcoal myrrh etc. Dentifrice का मतलब क्या होता है कि आपके जो दांतों वगैरह में गंदगी फंसी होती है, ठीक है, उसको भी क्या करता है, ये बाहर निकालता है। एंड बैक ब्लैक catechu क्या होता है कि अप्लाइड ऑन अल्सर, मतलब कहने का क्या है, जो आपको ड्यूडेनल अल्सर होता है या पेप्टिक अल्सर होता है, ठीक है, उसके ट्रीटमेंट में इसका यूज किया जाता है। Boils due to its astringent property, main ingredient of the betel leaf पान, ठीक है, जो पान होता है उसका क्या होता है, ये मेन इंग्रेडिएंट होता है, क्योंकि इसके बिना हम पान नहीं खाते हैं, ठीक है। कॉमन यूज क्या होता है, treatment of the diarrhoea and lozenges, lozenges मतलब कहने का क्या है कि जो इसका कॉमन यूज क्या है कि ये डायरिया एंड लोजेंजेस में यूज किया जाता है। इसका कॉमर्शियल यूज क्या है, डाइंग एंड कलरिंग एजेंट के तरह से, सॉफ्ट एंड हार्ड वाटर के तरीके से, and production of the ion exchange resin के तौर पे इसका कॉमर्शियल यूज किया जाता है। तो ये बात हो गई आपकी catechu के बारे में। अब इसी में जो हमारा दूसरा टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक का नाम क्या है, उस प्लांट का नाम क्या है, Pterocarpus, ठीक है। तो Pterocarpus सबसे पहले इसका जो सिनोनिम्स होता है इंडियन मालाबार होता है, कीनू बोला जाता है, अशाना बोला जाता है। कीनू वो कीनू फल नहीं, ये दूसरा टाइप का होता है, ठीक है। गमी कीनू बोला जाता है एंड पिटसाला बोला जाता है, ठीक है, पिटासाला। अब इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या होता है, stem bark of the Pterocarpus myristicum. इसका जो फैमिली होती है वो लेगुमिनेशिया होती है, इसको लेगुमिनेशिया के फेबिएशिया के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक की बात करें तो इसका जो कलर होता है वो रेड होता है, ऑर्डर लेस होता है, टेस्ट इसका बिस्टर एस्ट्रिंजेंट होता है, साइज इसका ग्रेनुल्स टाइप में होता है, शेप इसका ग्रेन्स होता है वो भी एंगुलर टाइप में, and solubility in water and completely alcohol, तो partial soluble in water and completely soluble in alcohol. अब इसके केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें तो जो कीनू गम होता है वो ऑब्टेन फ्रॉम the bark से।
सेवेंटी परसेंट आपको बार्क से मिलता है ऑफ कीटोनिक एसिड। तो इसके अंदर कौन, कौन सा पाया जाता है, किनोटेनिक एसिड इसके अंदर पाया जाता है। अब किनोटेनिक एसिड का स्ट्रक्चर आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको आपकी लग के आप कौन सी रिंग लगी हुई है, यहाँ पर आप इस दोनों एच को हटा जाए तो बेंजोइक एसिड के साथ में इसके पैरा पोजीशन और मेटा पोजीशन पर दो ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। और ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर से आपका टॉलिन लगा हुआ है, उसके बाद आपका एक और ग्रुप और लगा हुआ है। तो ये आपका कहता है कीनोटेनिक एसिड, जिसको आप ग्लूकोसाइडल Tannins के नाम से भी जानते हैं। अब इसके अदर कंस्टिट्यूएंट्स के बारे में बात करें तो आपका कीनो हो गया, ठीक है, इनसोल्यूबल फ्लोबेफिन होता है, kino red, folicathine, resins, pectin and gallic acid इसके अंतर्गत पाया जाता है। अब इसके आइडेंटिफिकेशन टेस्ट के बारे में बात करें तो ड्रग सोल्यूशन ले लेंगे, F E S O four मतलब फेरस सल्फेट उसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। देन वो अगर ग्रीन कलर देता है तो इसका मतलब क्या है कि हमारा वो हमारा Pterocarpus ही है। दूसरा टेस्ट ड्रग सोल्यूशन ले लेंगे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड उसमें ऐड कर लेंगे, अगर वायलेट कलर देता है तो इसका मतलब क्या है कि वो हमारा Pterocarpus है। अब therapeutic uses के बारे में बात करें तो डिसेंट्री, डायरिया, मतलब डिसेंट्री जैसे आपका जो फीकल मटेरियल, जैसे आपको नॉर्मल भाषा में बोलते हैं कि लेट्रिन का ज़्यादा लगना, ठीक है, तो ये होता है डिसेंट्री वगैरह में भी इसका यूज किया जाता है। And use in the leprosy, leucoderma and skin disease. Leucoderma का मतलब क्या होता है, जैसे आपको जो सफ़ेद दाग हो जाता है, ठीक है, लेप्रोसी स्किन डिजीज में भी इसका यूज किया जाता है। एंड हार्टवुड कंटेन मिर्सुपिन, पिट्रोपिरिन, जो क्या कहता है हाइपोग्लाइसेमिक प्रॉपर्टीज भी कंटेन किया होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गया है। तो याद रखिएगा कल आप डाययूरेटिक के वीडियो के लिए, तो अगर ये वीडियो आपको समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy. Notes आप TELEGRAM चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं।